आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको दिखाते हूँ इस सुन्दर सी एंटीस कर भूटीस डिसाइन एक आरे और मगमवक पैठन है जिसे मैं दिखा रहे हूँ नॉर्मल स्टिचिंग निडिल से चले शूर करते हैं इसके लिए मैं जो मेटेरियल यूज कर रहे यह चोटा साइस का है और यह एंटीक कुंदन्स है इसको जो है ना डिजाइनर जिल्वर यह मेटालिक जैसे दिखती है यह आसाने से मिल जाएंगा आपको फैंसी एटे ले रहे हैं मेटेरियल शॉप्स में बॉल्चेंग लेस एचो है ना स्मॉल साइस है और इससे इसे स्टिच करने के लिए यूज कर रही हूँ नॉर्मल स्टिचिंग नीडिल अब मैं ग्लू लगा रही हूँ जिसके उपर रेड कलर कुंदन को चिपकाऊंगे और यह फ्री हैंड पैटन है जिसके लिए मार्किंग की जरूरित नहीं पड़ते अभी सूपनी के बाद इ दो दो बॉल्स को चोड़ते हूए हमें स्टिच करने का है और बड़ा चैनलेस लगाते हूए इसको मेजर कीजिए ऐसे इतना जो लेंध है इधर मैं कट करती हूँ और इसे भी इसके बाजू ही लगाते हूए स्टिच कर देती हूँ और इस तरह के डिजन्स बहुत सिंपल दिखती है आप ओवराल डिजाइनिंग भी कर सकते हैं ब्लाउस या क्रॉप टॉप्स या फिर प्लेइन का उर्तिस के ऊपर जैसे डिजाइनर पैटन जैसे बाना सकते हैं बहुत ही प्यारी दिखती है ट्राइ कीजिए मेटालिक कुंदंस को में चिपकाती हूँ जिसके लिए 10 या 12 राउंड्स ग्लू लगाने का हैं और इसके ऊपर से मैं ए आंटिक कुंदंस को चिपकाऊंगे और इसे ड्राइ होने दीजिए अब मैं इसके ऊपर पर्ल और जर्दोसे से स्टिच करेंगी जर्दोसे जो है जो कि 1 cm के हिसाब से कट कर दिया है और पहले मैं पर्ल को स्टिच करती हूँ ऐसे और इसके बाजु जो है आंटिक से यानि आंटिक जर्दोसे को अगाए इसे इंसर्ट करती हूँ नीडिल में और इसको पूरे राउंड अप कर देती हूँ जिसे की डिजैने पैटन जैसे दिखती है और इसका बाजु ही फिर से एक पर्ल को स्टिच करती हूँ और एमबलिश करती हूँ जर्दोसे स्ट्रिंग के साथ बिल्कुल इसके बीच में स्टिच कर रहे हूँ एक एरिंग पैटन है जो कि आंटिक कुंदन का है नीचे हैंगिंग लुक देने के लिए गोल्डन बीड एसे स्टिच कर देती हूँ और इसके नीचे चिपकाती हूँ फिर से रेड कलर कुंदन तो ग्लू अपलाई करते हूँ इसके उपर स्टिक कर देती हूँ रेड कलर और ऐसी बनती है हमारा ब्यूटिफुल सा अगर इसके उपर बना दिया है एक उच ऐसे दिखती है या पार्टिवेर या ओफिस वेर के लिए भी ट्राइ कर सकते है और ब्लॉजस के उपर डिजाइन करने के लिए भी ट्राइ कीज़े ए बहुत सुंदर और प्यारी दिखती है उमिद है मेरी आइडिया आपको अगर बेटन को क्लिक के जिसे आपको मिल जागे मेरा नए नोटिफिकेशन अभी मैं अप्लोड करती हूँ तो आप तक के लिए इतना ही सी यू और बाइफर नहों